नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब। झाड़ू पोछे का झंझट अब से आपका कम होने वाला है, क्योंकि देखिए इस तरीके से जब हम घर में पोछा लगाते हैं बैठ के, बहुत लोगों को ये करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, क्योंकि उनके घुटनों में दर्द होता है या फिर कभी हमारे पास टाइम नहीं होता। तो इन सब वजह में हमें क्या पोछा तो लगाना ही पड़ता है, क्योंकि देखिए घर को साफ रखना भी तो ज़रूरी है। पर अगर ये काम आपका बिना मेहनत के हो जाए या बिना झंझट के बिल्कुल पाँच मिनट में, तो कैसा रहेगा। तो इसके लिए बाकी आपको कुछ नहीं करना है। आपके घर की जो प्लास्टिक बॉटल है बस उसे ले लीजिए और उस पर दो छेद बना लीजिए और हमारा झाड़ू पोछे का झंझट खत्म हो जाएगा। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है। यहाँ पे हमें कोई भी कटिंग नहीं करनी या फिर सिलाई नहीं करनी और इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगने वाला है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक प्लास्टिक की बोतल ली है, उसके देखिए बीच वाले हिस्से में हमें एक छोटा सा छेद बना लेना है। बिल्कुल छोटा सा बना लीजिए, ज़्यादा बड़ा बनाओगे थोड़ी सी दिक्कत होगी, तो इसीलिए बस मैंने ना इस तरीके से इसे कट कर लिया है एक लाइन में और इसे थोड़ा सा वहाँ से मैं इस तरीके से निकाल रही हूँ। बहुत सारे टूल्स आपने इससे पहले भी देखे होंगे, पर उसे बनाने में दिक्कत आती है। पर एक ऐसा मैं आपके साथ टूल शेयर कर रही हूँ ना, यकीन मानिए इसे आप अगर दिखाओगे ना तो बच्चे भी आपके बना लेंगे। इतना आसान है, दो से तीन सेकंड में ये बन जाता है और इसे हम सालों साल चला सकते हैं। बस यहाँ पे मैंने एक छेद तो बना लिया था, उसी के सामने बिल्कुल हमें दूसरे साइड में एक छेद बनाना है। बिल्कुल आमने सामने मैंने दो छेद बना लिए हैं और छोटे-छोटे ही बनाने हैं कुछ इस तरीके से। अब देखिए और एक चीज़ हमें चाहिए जो कि हर घर में होती है, आपके घर में वाइपर होगा या कभी-कभार जैसे हम बड़े डंडी वाला पोछा लाते हैं, वो जो पोछा होता है ना खराब होने के बाद डंडी तो जैसे कि तैसे रहती है, या फिर वाइपर खराब होने के बाद जो डंडी है ना उसे हम फेंक देते हैं, पर बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। यहाँ पे मैंने एक ऐसी वाइपर की डंडी ली है जो कि पोछे के साथ भी आती, बड़ी लंबी सी होती है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी पाइप यूज़ कर सकते हो या फिर हार्डवेयर में आपको ये वाली डंडी आराम से मिल जाएगी। तो इस तरीके से देखिए बड़ी ये अच्छे से लंबी है, क्योंकि देखिए क्या है ना, हम इसे बना रहे हैं तो एक काम में तो यूज़ नहीं करेंगे, इसे हम करेंगे पाँच छः हमारे घर के कामों में। और वो कौन से है तो वो पूरा हमें देखना है, प्रैक्टिकल में आपको करके भी मैं दिखाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए डंडी को मैंने इस तरीके से बॉटल के बीचों बीच जो हमने छेद बनाए थे ना उसमें डाल दिया है कुछ इस तरीके से। इसीलिए मैंने कहा था कि छोटे से छेद बना लीजिए, क्योंकि बड़ा छेद बनाओगे ना जब हम इसे इस तरीके से डालेंगे ना बॉटल इधर उधर खिसक जाएगी। तो इसीलिए मैंने क्या किया, अगर गलती से थोड़े बड़े भी छेद हो गए ना तो एक काम कीजिए, कोई भी एक डोरी ले लीजिए या फिर एक कपड़ा लीजिए इस तरीके से, और यहाँ पे आप सामने वाले हिस्से पे बांध दीजिए ताकि जब भी हम इससे काम करें ना ये बिल्कुल भी इसमें से ना निकले। और हाँ, ये वीडियो आप किस गांव से या शहर से देख रहे हो जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुंचा वो मुझे पता चल सके। और आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए मुझे जल्दी से वो भी कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि मैं वो वीडियो आपके लिए लेके आ सकूं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक गांठ लगा ली है। अब ये जो प्लास्टिक की बोतल है ना, बिल्कुल भी इसमें से नहीं निकलेगी। इससे बड़ी बॉटल भी आप यूज़ कर सकते हो। और ये तो दस रुपए में आपके घर में ऐसी पड़ी होगी जो कि एक दो चार तो हमारे घर में होती है। ज़्यादातर हम इसे पानी भर के यूज़ करते हैं या फिर कहीं बाहर जाते वक्त लेके जाते हैं। तो देखिए इसका थोड़ा हटके भी हमने यूज़ किया है। इससे क्या है, प्लास्टिक बॉटल का भी यूज़ हो जाएगा और हमारा सबसे बड़ा जो काम है वो भी आसान हो जाएगा। अब देखिए कहीं नीचे वाले हिस्से से ये ना खिसके, इसीलिए मैंने नीचे से भी यहाँ पे यहाँ बाँध लिया है। क्योंकि देखिए क्या होता है ना, जो बना रहे हैं हम चीज़ वो हमें बहुत दिनों तक यूज़ भी करनी है। थोड़ा ठीक से बनाओगे ना बहुत दिनों तक ये चलेगी। जैसे कि मैंने कहा बस ये बच्चों का खेल है इसे बनाना। आप देख सकते हो कितना आसानी से हमने इसे बना लिया है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। अब नीचे से भी अच्छे से मैंने इसे बांध लिया है। तो देखिए क्या होगा, दोनों तरफ से बॉटल अब कहीं भी नहीं हिलेगी और जो हम काम कर रहे हैं वो बहुत आराम से हम कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से टाइट कर लिया है। अब देखिए ये हमारा टूल बनके रेडी हो चुका है। आप सोच रहे होंगे इससे पोछा कैसे लगा सकते हैं या फिर क्लीनिंग का काम कैसे हमारा आसान होगा, तो ज़रा रुकिए। हमारे घर में जो पोछा लगाने का कपड़ा जो होता है ना वो हमें लेना है। आप किसी पुराने टी शर्ट से पोछा लगाते हो या फिर कोई शर्ट है या फिर जैसे हम कोई पुराना गाउन, पेटीकोट, जो भी चीज़ें होती है ना कपड़ा पुराना, उससे हम पोछा लगाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक टी शर्ट को लिया है। ये तो हमें क्या करना है, यहाँ पे हम दो तरीके से इस टी शर्ट को इसमें डाल सकते हैं। पहला तरीका तो देखिए इस तरीके से जब हम इसे डालेंगे ना, गले के ऊपर से हमें इसे निकालना है। अब क्या होता है ना, बहुत ऐसी टी शर्ट होती है जिसका कि गला बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, कुछ इस तरीके के शर्ट के जैसा। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, ये पूरा गले का जो हिस्सा है ना वहाँ पे एक सेफ्टी पिन लगानी है जिससे कि ये बॉटल में से नहीं निकलेगा। यहाँ पे मैं आपको और एक टी शर्ट डाल के दिखा रही हूँ। दो तरीके से आप इसमें टी शर्ट या कोई भी कपड़ा डाल सकते हो। तो यहाँ पे देखिए एक टी शर्ट मैंने लिया है और इसे हमें क्या करना है, जो डंडी का नीचे वाला हिस्सा है ना वहाँ से ले लेना है। ऊपर वाले हिस्से से भी आराम से जाएगी, पर जब भी आप इसे पोछा लगाने के लिए यूज़ करोगे ना तो कपड़ा गीला करोगे और जैसे गीला कपड़ा होगा तो आप इस तरीके से इसमें डंडी को लेके डाल दीजिए। तो देखिए यहाँ पे ना ये हमारा एक पोछा बन चुका है और इससे हम बस टाइल्स नहीं बहुत सारी क्लीनिंग कर पाएंगे। तो देखिए इसे बनाना भी कितना आसान था, बिल्कुल कुछ ही टाइम में इसे हमने बना लिया है। अब हमारा ये लाइफ टाइम चलेगा। बहुत लोग क्या करते हैं, वाइपर लेते हैं और वाइपर को इस तरीके से कपड़ा पहना के उसे क्लीनिंग में यूज़ करते हैं। पर देखिए वाइपर क्यों ही खरीदना अगर हम इस तरीके से पुरानी घर की चीज़ों से कुछ नया बना सकते हैं। बनाने में भी बहुत मज़ा आता है और जब हम इसे यूज़ करते हैं, कोई हमसे पूछता है कि आपने ये कैसे घर पे बना लिया, तो और ही ज़्यादा खुशी होती है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका यूज़ कैसे करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितना भी चाहे हम इसे हिला ले, बिल्कुल भी ये बॉटल में से नहीं उतरता है। जब हम इसे पोछा लगाने के लिए यूज़ करोगे ना तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा एरिया ये कवर करता है। मतलब क्लीनिंग का काम आपको हर जगह पे घुमाने की ज़रूरत नहीं है। बस एक दो बार आप जब घुमाओगे ना रूम में तो आपकी आधी रूम तो हो ही जाएगी। इतना बड़ा जो कपड़ा भी इसमें हम डाल सकते हैं, या फिर जैसे आप देख पा रहे होंगे इसका जो बॉटल हमने यूज़ की ना, उसका एरिया बहुत बड़ा हो जाता है। इसकी वजह से ना दो चार टाइल्स एक ही बार में क्लीन हो जाती है, तो टाइम भी कम लगेगा, मेहनत भी नहीं लगेगी। ज़्यादातर देखिए उम्र की वजह से जिनके घुटनों में दर्द होता है वो पोछा नहीं लगा पाते, या फिर कभी हम टाइम नहीं होता, इस चक्कर में बैठ के टाइम लगता है पोछा लगाने में। तो ये सब टाइम में आप इस तरीके के पोछे का यूज़ कीजिए और आपका क्लीनिंग का काम आसान कीजिए। चलो ये तो हो गया फर्श पोछने का काम, ये तो हम आसानी से कर लेंगे। चलिए देखते हैं इसका दूसरा यूज़ कौन सा है। यहाँ पे देखिए ये जो हमने फर्श क्लीन की है, अब हम हमारी जो घर की दीवारें हैं, कुछ दिनों में क्या होता है ना, इसमें धूल मिट्टी सी जम जाती है, तो थोड़ा हम इसे डस्टिंग ऐसे कर देते हैं। तो यहाँ पे गीले कपड़े से आपको करना है तो आप कर सकते हो, या फिर सूखे कपड़े से आपको पोंछना है तो भी आप पोंछ सकते हो। जाले भी निकल जाएंगे और क्लीनिंग भी हो जाएगी। हमारे घर में जो टाइल्स लगी होती है उनकी अगर आपको क्लीनिंग करनी है तो ये तरीका बहुत ज़्यादा बेस्ट है। इसमें जो हमने बॉटल यूज़ की ना, उससे इस पर प्रेशर बनता है और क्लीनिंग बहुत आराम से हो जाती है। घर के दरवाजे हो, खिड़की हो, बहुत ही आराम से ये भी क्लीन हो जाएगी। मतलब एक जो हमने टूल बनाया ना, उसे हम बहुत जगह पे यूज़ कर सकते हैं। इससे हमारा क्लीनिंग का काम बहुत ही आसान होने वाला है। ज़रूर ट्राई कीजिए, देखिए कितना आसान है। चाहो तो आप इससे जाले भी निकाल सकते हो। सूखा कपड़ा लीजिए और इस तरीके से थोड़ा आप घुमा दोगे ना, सारे के सारे जाले भी निकल जाएंगे। यहाँ पे हमने बहुत सारी पुरानी चीजों का यूज कर लिया, जैसे कि बॉटल, टी शर्ट, जिससे कि हमारा बहुत सारा काम आसान हो गया। जरूर ट्राई कीजिए। देखिए इसे ना यूज होने के बाद इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। टी शर्ट को अच्छे से धोइए, दोबारा जब आपको क्लीनिंग करनी है इस पे आप लगा सकते हो। मल्टीपर्पज यूज है, जैसे चाहे आप ऐसे यूज कर सकते हो। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए फिर मिलते हैं।